Hello hello chess lovers, Nav Bharti study circle में मैं Prabhat_Sharma आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। हमने हमारे इस chess series, chess learning series के अंतर्गत आज दूसरा वीडियो लेकर मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं। हमने इस chess लर्निंग सीरीज के पहले वीडियो के अंदर यदि हमें chess खेलना बिल्कुल भी नहीं आता था तो भी हमने chess खेलना सीखा था। chess के मूव्स किस प्रकार से चलते हैं, chess बोर्ड कैसे जमाते हैं, chess के अंदर फिर हम किस प्रकार से कैसलिंग करते हैं, कैसे एन पैसेंट करते हैं, chess के जितने भी तरह के नियम रेगुलर होते हैं वो सारे के सारे हमने पहले वीडियो के अंतर्गत सीखे थे। और आज हम chess खेलने के अंदर chess खेलना सीख चुके हैं, chess खेलते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप लोग chess खेलने की प्रैक्टिस कर रहे होंगे, परंतु chess खेलना ही सब कुछ नहीं है, chess को जीतना भी है। किसी गेम को खेलना ही आ, खेलते खेलते हम जीतना भी सीखते हैं निश्चित रूप से, आ, परंतु जीतने से ही हमें आनंद की प्राप्ति कुछ ज़्यादा होती है। इसलिए आज हम इस chess के अंदर कुछ बेसिक tactics, बेसिक स्ट्रेटेजीज, कुछ व्यू रचना बनाना, कुछ आ, इनके जो ये मोहरे हैं, pieces हैं, इसमें हम trading करते हैं, एक दूसरे के मोहरों को मारते हैं, तो हम कौन से मोहरे को मारें, अपना कौन सा मोहरा पिटने दें उसके साथ में, हम trading कैसी करें कि हमें फ़ायदा हो, हमें गेन हो और हम इस गेम को जीतें। सबसे पहले हम लोग शतरंज के जो ये pieces हैं इनकी वैल्यू कितनी होती है ये हम जानते हैं। पॉन की वैल्यू एक, घोड़े की तीन, बिशप की भी तीन वैल्यू गिनते हैं, तीन अंक देते हैं हम, दे सकते हैं। इसी प्रकार के हम रुक, हाथी, हाथी की वैल्यू पांच देते हैं। क्वीन, क्वीन की वैल्यू नौ, king, king तो बिल्कुल ऐसे में पॉन की एक, घोड़े की तीन, बिशप की तीन, रुक की पांच, क्वीन की नौ। इन वैल्यूज को हमें ध्यान में रखना है। इसी तरह से हमें जब trading करते हैं तो हमें ध्यान रखना होगा। यहाँ हम कुछ trading देखते हैं। यहाँ ये पोजीशन है, हाथी वजीर को मार सकता है, हाथी ने वजीर को मारा और उधर से हाथी ने हाथी को मारा। यहाँ देखा जाए तो ब्लैक फायदे में रहा, ब्लैक ने नौ अंक के वजीर को मारा और खुद के पांच अंक का हाथी गंवाया, चार अंक का फायदा किया। एक दूसरी trading देखते हैं। यहाँ पर आप लोग मोहरे बिछे हुए हैं, व्हाइट की चाल है, व्हाइट ने घोड़े को मारा, मतलब व्हाइट ने तीन पॉइंट अर्जित किए, परंतु उधर से पैदल ने ऊंट को मार दिया। अब ब्लैक ने पांच पॉइंट अर्जित किए, कह सकते हैं ब्लैक फायदे में रहा। यहाँ देखते हैं हम, ये एक अच्छी सी पोजीशन है, इंटरेस्टिंग। यहाँ हाथी हाथी को कैप्चर करने जा रहा है।
ठीक है, हाथी ने हाथी को मारा, पाँच पॉइंट अर्जित किए। ऊँट ने उसके हाथी को मार दिया, पाँच पॉइंट उन्होंने भी अर्जित कर ली, बराबर बात हुई। ऊँट ने ऊँट को मारा, उधर से हाथी ने ऊँट को मार दिया, यहाँ भी तीन तीन पॉइंट दोनों अर्जित किए, बिल्कुल बराबर पोजीशन हुई। वाइट के पास एक पैदल ज़्यादा है, आगे जाकर वाइट कैसे इस खेल को मैनेज करता है, जीत पाता है या ड्रॉ होगा या हार जाता है, ये बात की बात है। परंतु यहाँ पे जो अभी एक्सचेंज किया इन्होंने pieces का, एक दूसरे के pieces को मारा, उसमें बराबरी का इस तरह अलग सीन से देखते हैं इसे। यदि यहाँ वाइट से वो वाइट वाला हाथी से हाथी को नहीं मारता, अपने बिशप से हाथी को मार लेता पहले उसके, तो ज़्यादा अच्छी बात होती। तो पहले ऊँट से उसके हाथी को मारना था, पाँच पॉइंट अर्जित किया आपने। अब ब्लैक ने उसके ऊँट को मारा, तो ब्लैक ने मान लीजिए हाथी से ऊँट को मारा या ऊँट से ऊँट को मारा, हाथी से ऊँट को मारा। अब ब्लैक ने तीन पॉइंट अर्जित किए, मतलब दो पॉइंट माइनस में है ब्लैक। अब वाइट हाथी से हाथी को मारता है, पाँच पॉइंट अर्जित करता है। वाइट हाथी की सीध में हाथी है और वो फिर ब्लैक भी ऊँट से हाथी को मार लेता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अंततः ये जो आपको वाइट है, वाइट की ही विनिंग रही। अब इस वक्त देखा आपने, वाइट ने उसके दोनों हाथी मारे और खुद का एक ऊँट और एक हाथी गंवाया, तो खुद ने तो आठ पॉइंट गंवाए और उसके दस पॉइंट लिए, तो दो पॉइंट फायदे में है ब्लैक। वाइट, वाइट की पोजीशन अच्छी है, वाइट के पास हाथी है, हाथी एंड गेम में बहुत खतरनाक होता है और वो उसको हरा देता है। चलिए आइए हम कुछ tactics की बात करते हैं। hanging pieces, hanging pieces माने इसको बोले तो हम असुरक्षित आपका ये जो ये मोहरे हैं, ना जोरा मोहरा ऐसे बोलते हैं, ना जोरा, जिसपे कोई जोर नहीं है, जो जो बिल्कुल अकेला पड़ा है, असुरक्षित है। यहाँ देखिए ब्लैक का हाथी, हाथी पे कोई भी जोर नहीं है, मार लिया, सिंपल, व्हाइट का कुछ नहीं बिगड़ा, उसे बोलते हैं hanging पीस। hanging रुक को व्हाइट ने अपने बिशप से मार दिया। तो अपने किसी भी मोहरे को नाजोरा नहीं छोड़ना चाहिए। यहाँ देखकर बताइए, व्हाइट की मूव है, ब्लैक का कौन सा मोहरा hanging है? देख के पता लग रहा है ब्लैक का वो रुक hanging है, रुक पे कोई भी जोर नहीं है, कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है। व्हाइट यदि उसके हाथी को मार ले तो फिर व्हाइट का तो कुछ नहीं मरेगा। तो देखिए व्हाइट का ये जो वजीर है उसके हाथी को मारने के लिए बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और वो उसको मारेगा तो व्हाइट का वजीर का कुछ नहीं बिगड़ेगा। ठीक है, तो आइए एक नई तरीके से देखते हैं हम। यहाँ आप देखिए हाथी अनप्रोटेक्टेड रखा हुआ है, व्हाइट का हाथी बिल्कुल कोई प्रोटेक्शन नहीं है, घोड़े पे भी नहीं है। वजीर आया ब्लैक का, अब वो सोचता है हाथी को और उस घोड़े को मैं मार लूंगा अगली चाल में, क्योंकि दोनों दोनों असुरक्षित है, दोनों पे सुरक्षा लाएगा भी कैसे वाइट। लेकिन वो भूल गया, वहां आया, वहां खुद भी अनाज हो रहा था। क्वीन आया, क्वीन जहां पर आके रखा गया वहां पर कोई भी प्रोटेक्शन नहीं था, उसे hanging था। और इधर वाइट का क्वीन बिल्कुल वहीं मार कर रहा है, उसने मार दिया और वाइट का कुछ बिगड़ा नहीं, ब्लैक का ज़्यादा नुकसान हो गया। चलिए आइए हम एक और पोजीशन देखते हैं। यहाँ वाइट की पॉन ये अगले ही मूव चल के आठवें घर पे पहुंच रही है, और हमने पॉन प्रमोशन में देखा था पिछले वीडियो में, वो जब आठवें घर में पहुंचती है पॉन तो कुछ भी मांग सकती है, वजीर बनने वाली है। वाइट सोचता है कि मैं उसको वहां पहुंचा के वजीर बना लेता हूं और अब मैं राजा को मात कर दूंगा। राजा के पास तो कोई जगह नहीं है, चेकमेट हो जाएगी। वो सोचता है कि ब्लैक हाथी बीच में आएगा और फिर वाइट वजीर से वो उसको मार देगा और मार के फिर मैट कर देगा। लेकिन वो भूल गया ऊंट की मार भी लगती है वहाँ, और उसका वजीर hanging था, कोई प्रोटेक्शन नहीं था, और इधर ऊंट ने उसको मार दिया और मार के आ, उसके सपनों पे पानी फिर गया। अब वाइट तो नहीं बना सकता, अब ब्लैक के पास ज़्यादा मटेरियल है, ब्लैक जीतेगा। चलिए अब हम नया एक आ, आ, देखते हैं, develop your pieces, अपने pieces को कैसे डेवलप करें। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है इस शतरंज के खेल में, अपने pieces को डेवलप करना। अभी हमने केवल केवल ये देखा कि pieces को मारना पीटना, एक्सचेंज करना है ना, एक दूसरे के pieces को लेना, hanging नाजोरा नहीं छोड़ना पीस, और pieces की अपने मोहरों की वैल्यू को समझना कि सबसे ज़्यादा कीमती है वजीर, फिर उसके बाद में कीमत रखता है आपका हाथी, फिर उसके बाद में कीमत रखता है आपका घोड़ा और ऊंट बराबर ही कीमत रखते हैं, और सबसे कम कीमत का होता है पैदल, और राजा तो बेशकीमती, राजा मारा तो खेल खत्म। अब आप इन मोहरों को कैसे डेवलप करें, धीरे एक एक मुंह चलने को मिलता है। अब आपने मूव गलत चले और आपके मोहरे काम ही नहीं आ रहे और उसके मोहरे काम आ रहे हैं, मार करने की स्थिति में है, एक दूसरे की प्रोटेक्शन में है, hanging नहीं है, तो वो जीतेगा। तो इससे develop your pieces कैसे करेंगे ये हम देखते हैं। एक आइडियल पोजीशन को लेके चलते हैं हम। सबसे पहले सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि सबसे ज्यादा सही स्थितियां क्या होती हैं। ये आपका बोर्ड है आपके सामने, वाइट की तरफ से मैं आपको दिखा रहा हूँ A B C D E F G H और one two three four five six seven eight ऐसे करके है। आपके इन बोर्ड के ऊपर जो सेंटर के जो सबसे बिल्कुल बीच वाले चार वर्ग हैं, चार खाने हैं, ये सेंटर पोजीशन कहलाती है। और हमें अपने pieces से इस सेंटर पोजीशन के ऊपर अधिकार रखना चाहिए। जिस तरफ के के मोहरों का इस सेंटर पे अधिकार होगा वो अंत तक इस पूरे गेम को डोमिनेट करता रहेगा, पूरे गेम को जीतने का उसको सबसे अधिक चांसेस होंगे। हम ई फोर करके हम इसके ऊपर बीच में आ सकते हैं, ई फोर डी फोर। इस सेंटर के बिल्कुल पास वाले जो मोहरे खाने होते हैं, जो इसमें ग्रीन कलर के दिखाया हुआ है आपकी स्क्रीन पे, ये कहलाते हैं आउटर सेंटर। और आउटर सेंटर पे भी कब्जा करना, आउटर सेंटर पे भी अपना अधिकार रखना, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो इनर सेंटर और आउटर सेंटर, इन दोनों पर जिसका अधिकार होगा वो इसमें जीतेगा। चलिए अब हम इसका आइडियल पोजीशन देखते हैं, मोहरों को डेवलप कैसे करना है। यहाँ आपके तरफ के मोहरे हैं, अब आपको चलना क्या है, सबसे पहले सेंटर के ऊपर कब्जा अधिकार रखना है। तो ई फोर और डी फोर बिना सोचे समझे चल सकते हैं, E four D four. Knight F three, knight C three, ये दोनों मोहरे रखने से आउटर सेंटर भी कब्जा हो गया। एफ सी फोर और एफ, ये बिशप सी फोर और बिशप एफ फोर रखने से भी आप आउटर सेंटर पे अपना पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करते हैं। आइडियल पोजीशन है बिल्कुल। आपने कैसलिंग कर ली क्योंकि दोनों आपने नाइट और बिशप निकाल लिए तो आप कैसलिंग कर सकते हैं। ये तीन पॉन आपके किंग को बड़ा सुरक्षित करती हैं। आपका किंग बहुत अच्छे कैशल में, बहुत अच्छे किलेबंदी में आ चुका है इस वक्त। रुक को आप ई वन पे ले आए तो आपके रुक भी सेंटर को स्ट्रॉन्ग करती है। क्वीन को आप दो पोजीशन पे ला सकते हैं, ई टू पे ला सकते हैं और डी टू पे ला सकते हैं। डी टू पे लाते हैं तो दोनों के दोनों हाथी जुड़ गए और क्वीन ने आपके ऊंट को पीछे से सपोर्ट कर दिया। ऊंट आगे तक जा सकता है, पीछे सपोर्ट क्वीन का है ही, तो ऐसे करके बहुत स्ट्रांग हो गया वो। हाथी को इधर ले आए आप, हाथी को क्वीन के पीछे लाने से आपका सेंटर और मजबूत हो गया। अब आप कि ये तीन मोहरे हाथी और दोनों दोनों हाथी और वजीर सेंटर पे हैं, दोनों पैदल आगे जा सकती है, घोड़ों का भी जोर है, ऊँटों का भी जोर है। आपके सारे मोहरे बिल्कुल सेंटर पार्ट और आउटर सेंटर पार्ट पे कब्जा किए हुए हैं। ये बिल्कुल एक आदर्श स्थिति है, परंतु क्या आपका अपोनेंट ऐसा करने देगा आपको? पता नहीं, शायद नहीं। देखिए इस तरह की पोजीशन बन जाती है। ये भी बड़ी टिपिकल, बहुत ही टिपिकल पोजीशन है देखिए, और बहुत बैलेंसिंग है इसका। पैदल उसके पैदल से, उसका ऊँट उसके ऊँट से, इसके ऊँट पे भी जोर पैदल का, उसके ऊँट पे भी जोर पैदल का, दोनों घोड़े आए हुए हैं, उसका घोड़ा उठ नहीं सकता है। तो इस तरह की पोजीशन बन जाती है खेल में। चलिए हम एक रियल पोजीशन देखते हैं खेल के अंदर। दोनों तरफ के मोहरे जमे हुए हैं और किस प्रकार से डेवलप करें अपने pieces का उसको हम जानते हैं। ई फोर चला, उधर से ई फाइव चला गया, नाइट एफ थ्री चला गया। नाइट एफ थ्री पॉन को पीटने वाला है। अब ब्लैक दो चालें चल सकता है, एक तो नाइट सी सिक्स चले या फिर वो डी सिक्स चले पैदल को।
ये दो पोजीशन है ब्लैक के पास में जिससे वो इस पैदल को बचा सकता है। अच्छी अच्छी चालें हैं ये दोनों, परंतु ज़्यादा अच्छी चालें हैं नाइट को लाना। यहाँ पर ऐसा चलने से क्या होता है, आपका वो वाला बिशप तो पूरा खुला और ये वाला बिशप, आपका जो ब्लैक खाने पर रखा बिशप है ये रुक गया इस पैदल से। तो थोड़ा सा ये उतना अच्छा मूव नहीं था, घोड़ा चलता ज़्यादा अच्छा मूव था, फिर भी ऐसा मूव चलते हैं कई लोग। इन्होंने बहुत अच्छी चाल चली है, अपने बिशप को सी फोर पे ले गया और इस प्रकार से ये कैसलिंग करने के लिए बिल्कुल ये जगह खाली रह गई। और ये जो ऊँट है ये सीधा इस पैदल के ऊपर भी अटैक कर रहा है। इस पोजीशन के बाद में ब्लैक को चलना था। अब ब्लैक ने इस घोड़े को लेकर या तो वो इस जगह आए या इस जगह आए या इस जगह आए। यदि यहाँ लाता है तो घोड़ा उसका आउट ऑफ द गेम है लास्ट फ्लैंक पे जाने पर, क्योंकि यहाँ आने के बाद वो इन दो मोहरों को, इन दो खानों को और इन दो खानों को प्रोटेक्ट करता है। लेकिन उसने ये नहीं चला, यहाँ यहाँ चलना सबसे बेस्ट चाल थी उसकी। सबसे बेस्ट चाल है कि घोड़ा यहाँ चला जाए, सेंटर में आए, सेंटर को प्रोटेक्ट करे, इस पैदल को प्रोटेक्ट करे, यहाँ पर आके इस इस खाने को प्रोटेक्ट करे और उसके सारे के सारे आठों के आठों मार बोर्ड पे कहीं ना कहीं लगे। और मान लीजिए उसने घोड़े को उठा के यहाँ रख दिया, ये बहुत गलत चाल है, इससे कई बातें हुई। सेंटर पे तो आया वो एक, यहाँ भी आया और उस लेकिन उसने इस ऊँट को रोक दिया, ऊँट को ब्लॉक कर दिया। इसने घोड़ा लेके सेंटर की तरफ आया, बेस्ट चाल है, इसने घोड़े को सी थ्री पे रखा, उसने उस घोड़े को लाके यहाँ रख दिया। ये और बुरी चाल थी। उसने अब इस वाले ऊँट को प्रोटेक्ट ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया है, रोक दिया है। और इसके कुछ घर तो ऐसे हैं जो इस घोड़े के जो आउट ऑफ बोर्ड है, इसलिए ये चालें अच्छी नहीं है। अब वाइट क्या करेगा, वाइट इस पे तो इसका जोर है ही, वो घोड़े को लाकर इस पर अपना जोर और दिखा सकते हैं। वाइट ने क्या चला, वो दोनों घोड़े बंद हैं, दोनों ऊँट बंद हैं, बिल्कुल ब्लॉक हैं घोड़ों के द्वारा। नाइट को जी फाइव पे रख दिया। अब वो इस पैदल पे ऊँट से मार कर रहा है और घोड़े से मार कर रहा है, और उसके ये पैदल और ये घोड़े अटैक करने के लिए बिल्कुल तैयार है, ऊँट भी यहाँ आने को तैयार है। क्या करेगा वो ब्लैक, ब्लैक उसको बचाने के लिए क्या करेगा, या तो हाथी घोड़ा बीच में लाएगा, पैदल बीच में लाएगा, और इस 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 जगह पर इसका पैदल है, इसका ऊँट है, इसका घोड़ा है, तो उसने ये नहीं चल के उसने ये पैदल आगे बढ़ा दी, बहुत गलत चाल हो गई।
अब वो इसकी वजीर वजीर बिल्कुल ब्लॉक पड़ी है। घोड़ा यहाँ रखे तो अगले मुंह में ब्लैक मार ले, वजीर मार ले, वहाँ रखे तो भी वो वजीर मार ले, तो घोड़ा यहाँ रख के वजीर मार सकता है। लेकिन इससे भी बड़ा अच्छा एक्सीलेंट मूव है, यस, ये वाला मूव। ऊँट यहाँ रखा, अब क्या करेगा उसका राजा, राजे से ऊँट को मारता है तो घोड़े से वो राजा को मार देगा, इसलिए ये चाल चल नहीं सकता। सब ब्लॉक पड़े हैं उसके। अब अगले मूव में तो मरने वाला है king, king पे चेक लग गया, ये चेक मैट हो गई, ब्लैक हार गया। तो इसलिए अपने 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 मोहरों को ठीक प्रकार से डेवलप नहीं किया तो आपकी मैट जल्दी ही हो जाती है। Control the center, centre पे कैसे कंट्रोल करें, सेंटर के बारे में बताया था मैंने आपको जस्ट अभी डेवलप ऑफ pieces के अंदर कि सेंटर सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है इस chess गेम का, चेस बोर्ड का। ये चार खाने, और इन चार खानों पर अपने पैदल के द्वारा, अपने घोड़ों के द्वारा, अपने ऊंट के द्वारा जितना ज़्यादा आप आधिपत्य रखेंगे गेम के लास्ट तक आप उतना ही डोमिनेट करते रहेंगे। पैदल को ई फोर पे ले जाके दोनों तरफ आप मार कर सकते हैं। आपका ऊंट और वजीर भी इससे खुलता है इस पैदल को चलने से। ई फोर मूव सबसे बेस्ट मूव कहलाता है chess का। ब्लैक की तरफ से ई फाइव मूव, ये बिल्कुल परफेक्ट मूव है। तो डी फोर आप चलते हैं, अच्छा मूव है। डी फोर से आप उसकी ई फाइव पैदल को मार रहे हैं और वो ई फाइव से यदि आपके डी फोर को मारता भी है तो आप क्वीन डी फोर कर सकते हैं, आप उस पैदल को रिकैप्चर कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल आ, सही मूव है और आपके दो मोहरे सेंटर में आ जाते हैं। ये चला ई फोर, ब्लैक ने मान लीजिए ई फाइव नहीं चल के चल दिया, बिल्कुल साइड का मूव, सेंटर पर ध्यान नहीं, नहीं दिया, सेंटर वो नहीं जा रहा लेना, और उसने चल दिया ए सिक्स। सोचता है कि मैं हाथी को यहाँ ले आऊंगा, लेकिन क्या करेगा हाथी यहाँ आकर, कोई बहुत बड़ी बात होने वाली है नहीं। ब्लैक वाइट ने फिर अच्छा मूव चला डी फोर, सेंटर पे पूरी तरह से कब्जा। ये चारों भाग हैं दोनों पे, दोनों के दोनों आपकी पैदल इन चारों खानों पे मार कर रहे हैं। ब्लैक ने फिर साइड वाला एच सिक्स चला, उसके पास कोई सोच नहीं है, बस चल रहा है मोहरे। इससे वो घोड़े भी ब्लॉक कर रहा है, घोड़े भी आ नहीं रहे, मोहरे खुल नहीं रहे, हाथी यहाँ लाके कर क्या लेगा वो। और इधर इसके वाइट के हाथी को छोड़ के बाकी सारे मोहरे बिल्कुल फ्री हैं।
घोड़े तो उंगाल सकते हैं और दोनों ऊँट फ्री हैं, दोनों ये आपका वजीर फ्री है। घोड़ा उसने चला F three, knight F three, उधर से चला गया नाइट सी सिक्स। ये अच्छा मूव है ब्लैक का। पैदल आगे बढ़ाकर वो उसको मार सकता है। अब नाइट को कोई जगह नहीं है, मतलब जगह तो है लेकिन नाइट को उसने डिस्टर्ब कर दिया। नाइट पे मार लग रही है ना पैदल से, अब उसको नाइट अपना हिलाना पड़ेगा। कहाँ हिलाएगा, कहाँ लेके जाएगा? नाइट लेके मान लीजिए इधर आ गया वो ए फाइव पर, hanging है, उस नाइट पे कोई जोर नहीं लग रहा और नाइट एक ऐसी पोजीशन पे आ गया है जहाँ से वो कोई बहुत अधिक काम कर नहीं सकता है और इसका आपका वाइट घर है उन पे वो जा सकता है और वो नाइट है, ब्लैक नाइट है, वो केवल चार घर पे जा सकता है। ब्लैक यदि बी फोर चल दे, अब नाइट कहाँ जाएगा? अब नाइट को पोजीशन नहीं है, जगह नहीं है। नाइट यहाँ आया, यहाँ तो ऊँट से मर रहा है, hanging है, कोई जोर नहीं है नाइट पे। ऊँट ने मार दिया, ऊँट ने सीधे सीधे एक पीस ब्लैक का कम कर दिया। ऊँट हमेशा फायदे में रहा। तो सेंटर पे कब्जा करने का देखिए कितना जल्दी फायदा मिला। उधर से वो नाइट निकाल के लाता है, मान लीजिए इसके इस पैदल को भी मारने जा रहा है और चाल चली है उसने। क्या चलना चाहिए वाइट को? अपने इस पैदल को बचाना भी है, तो बचाना है तो आगे बढ़ा दीजिए, बच जाएगी। और अब ब्लैक के नाइट के ऊपर मार भी आ गई। ब्लैक नाइट बचाने के लिए या तो वापस अपनी पहले वाली जगह जाए या फिर इसकी तरह इधर आए या यहाँ आए, यहाँ आया। अब नाइट कहाँ कहाँ जा सकता है? यहाँ जा सकता है, यहाँ जा नहीं सकता, उसको खुद कम हो रहा है। इधर जा नहीं सकता, इधर इसको मार नहीं सकता, घोड़ा है, इसको मारेगा तो वाइट का घोड़ा मार देगा, hanging नहीं है ये पॉन। नाइट इसको मारेगा तो डेफिनेटली राजा मार देगा उसे। तो इसने पैदल चलाई जब उस नाइट के ऊपर, तो नाइट ने इसको मारने के अलावा कोई चारा नहीं था, तो इसने मार दिया। अब ब्लैक के दो पीस मर गए हैं, तीन तीन पॉइंट वाले, और वाइट का केवल एक पीस गया है पॉन एक पॉइंट का। तो वाइट फाइव पॉइंट प्लस में है। value of the pieces के आधार पर देखें तो हम वाइट की पोजीशन ब्लैक की पोजीशन से ज़्यादा अच्छी है। सेंटर पे कब्जे का कितना अच्छा फायदा होता है। यहाँ भी हम देखें अवॉइडिंग बैड ट्रेड्स, बुरे अदला बदली से बचें। बुरी अदला बदली, ज़्यादा कीमती मोहरा मरवाएं और उसका कम कीमती मोहरा मार लें, ये कहलाती है बैड ट्रेड्स। दूसरी बैड ट्रेड्स कहलाती है उसका अनडेवलप्ड मोहरा मार लें और खुद का डेवलप्ड मोहरा पिटवा लें, ये भी बैड ट्रेड है। कभी कभी ऐसा होता है कि एक मोहरा ज़्यादा मोहरा मारकर भी आप हार जाते हैं, वो बैड ट्रेड कहलाती है। ध्यान देना चाहिए, हम मोहरों की जब अदला बदली करें, हम सामने वाले के pieces को मारें, तो हमें थोड़ा सा वहाँ दिमाग लगाना पड़ेगा कि एक तो हम अपना ज़्यादा कीमती मोहरा उसके कम कीमत के मोहरे को मारने के लिए ना गंवाएं, उसके अनडेवलप्ड मोहरे को मारने के लिए डेवलप्ड मोहरे को ना उससे अदला बदली करें। और तीसरा, कभी कभी ऐसा होता है कि वो लालच देता है कि लो मारो मेरे इस पीस को, और मारने के बाद में इधर आपके राजा की मात करते, ऐसे भी नहीं करते। चलिए हम कुछ बैड ट्रेड्स के उदाहरण देखते हैं। यहाँ देखिए, वाइट पैदल को मार सकता है, वाइट ऊँट को मार सकता है, वाइट अपने इस हाथी से इस घोड़े को मार सकता है, ठीक है, लेकिन तीनों ही जगह उसकी ट्रेड अच्छी नहीं है। तीनों जगह मारेगा तो ज़्यादा कीमती मोहरा देगा और कम कीमत का मोहरा मारेगा। हाँ, अपने इस ऊंट से वो उसके हाथी को मार मारता है, ये गुड ट्रेड है। इसको मारेगा तो उसने पाँच पॉइंट अर्जित की और तीन पॉइंट दिए, दो पॉइंट प्लस में रहा वो। इस तरह से हमें एक गुड ट्रेड करनी है, बैड ट्रेड नहीं करनी। एक और उदाहरण देखते हैं। यहां पर घोड़ा निकाल रहा चाहता है वो कैसलिंग करने के लिए, क्या घोड़ा निकालना चाहिए उससे भी, या उसे ये ये मारना चाहिए? उसने ये मारा, पैदल मारी और अपना ऊंट दिया। ये गुड ट्रेड थी क्या? डेफिनेटली उसने कैसलिंग करने से रोक दिया वाइट को। कैसलिंग करने से रोकना ही सब कुछ नहीं है, आपने दो पॉइंट भी तो दिए हैं, कैसलिंग तो ये फिर भी कर लेगा, लेकिन आप अब वो सोचा चेक दे दूंगा मैं यहाँ आके, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, वो अभी रुक को निकाल के लाएगा और इधर सही जगह चल जाएगा। अब चेक दे, वो चेक दी और किंग को लेकर वो जी वन पे आ गया। कैसलिंग नहीं करके भी कैसलिंग हो गई वाइट की, दो पैदल तो प्रोटेक्ट कर ही रही है, तीसरी नहीं है तो क्या हुआ। हाँ, घोड़े पर हाथी का जोर आ गया, हाथी आगे तक जा रहा है, उस सामने वाली पैदल तक, इस वाली पैदल तक, ठीक है। ब्लैक ने कोई बैड गुड ट्रेड नहीं की। चलिए एक और उदाहरण देखते हैं हम। यहाँ आपका ऊंट ब्लैक के कुछ मोहरों को मार रहा है ना, किसको मार रहा है सोचिए। वाइट का बिशप ब्लैक के कौन से पीस को, यस, वो उसको नाइट को पीटना चाहता है, पीट सकता है। तो क्या पीटना चाहिए क्या? आपका बिशप डेवलप्ड था, उसका नाइट डेवलप्ड नहीं था, फिर भी आपने पीस दिया, पीट दिया। अब आपका डेवलप्ड पीस चला गया, उसका अनडेवलप्ड पीस गया, इसमें नुकसान वाइट को हुआ। हाँ, तीन पॉइंट के बदले तीन पॉइंट लिए, लेकिन फिर भी नुकसान वाइट को हुआ। चलिए एक और उदाहरण देखते हैं। ऊंट से आप इसके नाइट को पीट सकते हैं, और वो भी आपका अगेन दो पैदलों से चाहे नाइट से आपके इस ऊँट को दोबारा पीट सकता है। तो यहाँ क्या इसको पीटना चाहिए क्या? ये ट्रेड क्या गुड है क्या? कैसलिंग करी उसने, इस पैदल को बढ़ाया। अब देखिए, अब इसको पीटेगा ना वो, तो क्या होगा? देखिए थोड़ा सा समझ लेते हैं इसको हम। वो इसको पीटता है तो वो घोड़ा इसको पीटेगा, वाइट का क्या होगा? वजीर खुल जाएगा, वाइट ब्लैक का क्या, ब्लैक का वजीर खुल जाएगा, ब्लैक का ऊँट भी खुल जाएगा, आपका बड़ा डेवलप पीस चला जाएगा। ब्लैक को फायदा हुआ, वाइट को फायदा हुआ। तो इससे इसको नहीं मारना चाहिए, तो मतलब नहीं मारने से ब्लैक को ही फायदा होना है। हाँ, यहाँ आता है, इसके ऊपर अटैक करता है, ठीक है, और उसको अपना घोड़ा निकालना हटाना पड़ेगा वहां से अपने मोहरे खोलने के लिए, तो वैसे हटाना पड़ेगा। तो आप क्यों उसको सहायता कर रहे हो? ये गुड ट्रेड है। इससे यदि घोड़े को मारा जाए वो गुड ट्रेड नहीं थी। पीछे लेते हैं, उसी घोड़े पे हमेशा मार करते हुए तो भी ले सकते हैं। मार दिया मान लीजिए इस घोड़े से, उसने इस घोड़े से ये ये रुकावट था ना, अब वो रुकावट भी हट गई। और ये वाइट की बैड गुड ट्रेड नहीं थी, वाइट की बैड ट्रेड थी। ऊँट निकल के उसका आएगा और इस वक्त इस पोजीशन में ब्लैक अच्छी पोजीशन में है वाइट की बनिस्बत। एक और उदाहरण देखते हैं बैड ट्रेड्स का। यहां पर ब्लैक की पोजीशन, या ये वाला ऊंट यहां आके चेक देगा, चेक देगा तो एक घोड़ा दो जगह आ सकता है। ये घोड़ा इस चेक को बचाने के लिए या तो यहां आएगा या यहां आएगा, और यहां आने के बाद में घोड़ा चेक बच जाएगी। यदि घोड़ा ना हो तो चेक कैसे बचाएगा? राजा को हिला के चेक बचाएगा, कैस्टिंग नहीं कर पाएगा। तो घोड़ा ना हो तो इस इस पोजीशन में, इस पोजीशन में यदि हम अनडेवलप्ड घोड़े को इस ऊंट से मार लेते हैं, डेवलप्ड ऊंट से मार लेते हैं, तो ये गुड ट्रेड है या बैड ट्रेड है? ऐसे करके वजीर ने मारा, अब उसने ऊंट से चेक दी, अब राजा क्या करेगा? वाइट वाइट को हिलाना पड़ेगा, और इसने कैसलिंग कर ली और वाइट कैसलिंग नहीं कर पाएगा। अब इस पोजीशन को देखिए, वाइट कैसलिंग नहीं कर पाया, वाइट का किंग किंग बीच में है, अनसुरक्षित है, इसके मोहरे हैं, इस पर अटैक करेंगे तो डेफिनेटली वाइट को नुकसान होगा। तो यहाँ ऊंट से अनडेवलप्ड मोहरे को मारना बैड ट्रेड नहीं थी, गुड ट्रेड थी। ध्यान देना है, हमेशा ही अनडेवलप्ड पीस को मारना बैड ट्रेड नहीं होती है, ठीक है। कभी कभी हमें अनडेवलप्ड पीस को मारकर हमें अपना एडवांटेज भी लेना होता है, जैसे कि यहां लिया गया।
ठीक है, फॉर्क को समझते हैं हम। फॉर्क ये टर्म है और फॉर्क बहुत अधिकतर घोड़ा बहुत अच्छी फॉर्क लगाता है। फॉर्क का मतलब है आपका जो मोहरा है वो तो किसी से ना मरे और वो अपोनेंट के एक दो तीन मोहरों को एक साथ मार रहा हूं अगले चाल में, तो अपोनेंट क्या करेगा, एक को तो बचाएगा तो दूसरा पिटेगा, दूसरे को बचाएगा तो पहला पिटेगा। कभी कभी तीन मोहरों को मार रहा होता है, कभी चार मोहरों को मार रहा होता है। तो इस तरह की सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं यदि आप, उसे कहते हैं फॉर्क। और घोड़ा बहुत अच्छा करता है। चलिए कुछ उदाहरण देखते हैं, हम समझते हैं। देखिए यहां पर घोड़ा, घोड़ा कहां रखे कि फॉर्क की पोजीशन आ जाए। उसके दो ही मोहरे हैं ब्लैक के पास, क्वीन और किंग, दोनों को मारे, ऐसी जगह पर रख दें घोड़े को, तो उसमें वो फॉर्क पोजीशन कहलाएगी। यहां एल बना के रख दिया। अब वो इस घोड़े से हाथी को भी मार सकता है और हाथी को क्या, वजीर को भी मार सकता है और राजा को मार सकता है। एक को बचाएंगे, राजा को बचाना जरूरी है, और वजीर मर गया। तो ये पोजीशन कहलाती है फॉर्क की। यहाँ देखो अब घोड़े वाइट की चाल है, वो वजीर, हाथ, आपके राजा, दोनों हाथी, चारों पे फॉर्क लगा सकता है। घोड़े को लेकर वो इस जगह गया, अब वो यहाँ इस घोड़े से इन चारों को पीट सकता है। अब बचा लो एक को, जो समझ में आता है उसको पीट लो। तो क्वीन ज़्यादा पावरफुल है तो क्वीन को पीट लिया जाएगा। क्वीन के ज़्यादा पॉइंट है ना, नाइन पॉइंट, तो थ्री पॉइंट जाएंगे घोड़े के, नाइन पॉइंट लेंगे तो सिक्स पॉइंट प्लस में हो जाएंगे आप। ये कहलाती है फॉर्क। चलिए एक दो उदाहरण और देखते हैं। क्या घोड़े के अलावा भी कोई और फॉर्क लगा सकता है? बिल्कुल। और फॉर्क आपका ये वजीर, आपका ऊंट भी बहुत अच्छी फॉर्क लगा सकते हैं। पैदल, पैदल की फॉर्क हम देखते हैं यहाँ। पैदल एक घर बढ़ी तो क्या करेगी, अब वो ऊंट को भी मार रही है, घोड़े को भी मार रही है। ठीक है, दोनों में से एक को बचा लो, दूसरा पिटेगा। तो पैदल की फॉर्क गेम जब स्टार्ट होता है, ओपनिंग होती है, उस वक्त सेंटर में आपके पैदल रखी हुई है, तो इस प्रकार की फॉर्क लगती है। सावधान रहना चाहिए इससे। अच्छे अच्छे प्लेयर भी इस तरह की फॉर्क में आ जाते हैं पैदल के। आपने एक बचाया, दूसरा पिट गया। तो ये स्टार्ट ओपनिंग में सेंटर पे कब्जा करने का आपका एक बहुत अच्छा ये एक उदाहरण था, जो कितना अच्छा फायदा होता है। वजीर से कैसे फर्क लगाएं? वजीर से राजा भी मारे और हाथी भी मारे, ऐसी जगह पर वजीर को रख दीजिए। तो ऐसी जगह कौन सी है? ऐसी जगह देखिए, आप यहाँ देखेंगे तो दो जगह आपको लग रही है। वजीर लेकर आप यहाँ जाएं ए एट पर, तो फिर अगली चाल में आप राजा को मार रहे होते हैं और हाथी को मार रहे होते हैं। लेकिन क्या अच्छी जगह है क्या ये? नहीं है ना। यहाँ लेकर वजीर को चले गए आप, तो इस हाथी से वजीर मर जाएगा ना। तो फॉर्क में ऐसी जगह लेके जाना चाहिए मोहरे को जहां वो किसी से ना मर रहा हो।
और मार वो दो पीस को रहा हो, दो या दो से अधिक पीस को मार रहा हो। तो ऐसे स्थान पर अपने मोहरे को लेकर जाए, इस जगह लेकर गए। अब यहाँ से वो हाथी को भी मार रहा है और राजा को भी मार रहा है, दो मोहरों को मार रहा है और खुद नहीं मार रहा, खुद नहीं पिट रहा। तो ये कहलाती है फॉर्क। राजा बचाया, उसने हाथी को मार लिया। ठीक है, फॉर्क की लगाकर आप प्रैक्टिस कीजिए। चलिए अब हम एक नया स्ट्रेटेजी, नई tactics सीखते हैं। पिन। पिन दो प्रकार से लगा सकते हैं, दो प्रकार की पिन होती हैं। पिन का मतलब क्या है? अपोनेंट के किसी एक मोहरे को ऐसे आ, मतलब आ, उस उस मोहरे के पीछे एक और मोहरा रखा है अपोनेंट का, और आपने उसके आगे वाले मोहरे को मारने के लिए लगा दिया, तो बीच में जो मोहरा रह गया उसका, वो तो आपके मोहरे को नहीं पीट सकता, लेकिन उसके पीछे जो मोहरा है वो कीमती मोहरा है, वो उस अपने बीच वाले मोहरे को हटाएगा तो उसका कीमती मोहरा पिट जाएगा। अभी स्पष्ट नहीं हुई बात मेरे कहने से, चलिए हम इसको उदाहरण के द्वारा समझते हैं। कुछ पिन के उदाहरण लेते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ आप देखेंगे आपका जो ये घोड़ा है वो पिन है। किससे पिन है? हाथी से पिन है। आप इस घोड़े को हटा नहीं सकते, हटाते आपका राजा पे चेक लगती है। तो ये पिन किया हुआ है हाथी से आपके घोड़े को राजा के लिए। आप वजीर को यदि उसने वजीर से मार दिया, आप घोड़े से उसके वजीर को नहीं मार सकते क्योंकि आपका घोड़ा पिन है। एक और उदाहरण देखते हैं पिन का। यहाँ पर ये वाली पैदल पिन है, ठीक है, और यहाँ इस पैदल को बढ़ाते हैं तो इसका वजीर मरता है। यदि मैं तो ये पैदल आप बढ़ा नहीं सकते अभी, और इस पैदल पे दो जोर है, इस हाथी का जोर है और इस ऊंट का जोर है। आपकी पैदल पिट भी रही है, बढ़ाएंगे तो ये पिट जाएगा, तो आप उसको उठा नहीं सकते थे, और वो पिटेगी पिटेगी फिर पिट। यहाँ देखते हैं हम, ये गलत चाल हो गई, इसको थोड़ा सा दोबारा से देख लेते हैं हम। ये आपने इस घोड़े से इस घोड़े को मारा, तो आपको लगता है कि वजीर से मैं इस घोड़े को मार दूं, तो क्या वजीर से इस घोड़े को मारना सही चाल है? बिल्कुल सही चाल नहीं है। अब आपका ये वजीर पिन हो जाएगा, ये पिन का दूसरा प्रकार है। किससे पिन हो जाएगा? ऊंट से पिन हो जाएगा राजा के लिए।
दोनों एक सीध में। ये ऊँट को यहाँ रखा, इस ऊँट को नहीं मार सकता वजीर। क्यों नहीं मार सकता? क्योंकि यह घोड़ा है, घोड़ा वजीर, वजीर को हटा भी नहीं सकता, वो इधर लेके जाए, इधर लेके जाए, इधर लेके जाए, कहीं लेके जा नहीं सकता। क्यों नहीं लेके जा सकता? क्योंकि पीछे आपका राजा मर जाएगा। तो क्वीन पिन हो गया और अगले चाल में क्वीन पिटेगा। यहाँ देखिए, अब अब आते हैं नए piling up. Piling up क्या है ये? आपका, आपने किसी एक मोहरे को पिन कर रखा है, जैसे यहाँ पे कर रखा है ना इस घोड़े को पिन इस ऊंट से, और उसके पीछे है आपका राजा। घोड़ा उठ नहीं सकता, उठेगा तो पिटेगा राजा। अब ऊंट से इसको मारूं, लेकिन ऊंट से मैं इसको मारूंगा तो ऊंट से आपके ऊंट को मार देगा, तो ये तो फायदे वाली बात नहीं हुई। तो फायदे वाली बात कब होगी? जब मैं इसको piling up करूंगा। मैं इस घोड़े को लेकर और चला जाऊं, उस पर दो जोर से मारना चाहूं या हाथी लेकर आऊं, तो क्या करेगा वाइट? ये वाइट की चाल है तो उस पर एक और जोर लेके आएगा घोड़ा। अब, अब मैं अगली चाल में इस घोड़े को मारूंगा तो मैं पीट लूंगा, क्योंकि मेरे दो दो जोर हो गए हैं वहां पर, एक घोड़े का जोर है और एक इसका जोर है। वो भी घोड़े को लेकर आया, उसने भी एक और जोर लगा दिया। थोड़ा सा हम इसको समझ लेते हैं। ये घोड़ा लेकर गया, अब वो घोड़े को लेकर, इस घोड़े को लेकर यहाँ आ गया, क्योंकि इस घोड़े पे दो जोर, दो जोर थे, है ना, ये इस तरह से। अब देखो, और हाथी लेकर यहाँ आया फिर। अब इसके ऊपर कितने जोर आ गए? वाइट का एक जोर है, मारूंगा, इसने मारा इससे, इसने मारा घोड़े से, उसने मारा घोड़े से, फिर इसने मारा वजीर से। इसके ऊँट और हाँ घोड़े गए और उसके तीनों पीस मर गए। अब क्या करेगा वाइट? ब्लैक, ब्लैक इसको यहाँ लेके नहीं आ सकता क्योंकि यहाँ तो इसका जोर आ रहा है, है ना, चेक लग रही है। तो अब ये पिटेगा ही पिटेगा, इससे बोलते हैं piling up. अपने पहले किसी एक मोहरे को पिन किया, पिन करके उस पर कई सारे जोर लिया है और उसको अंत तक पीट दिया। एक और उदाहरण लेते हैं piling up का, ध्यान दो। यहाँ हाथी पिट रहा है, हाथी पिन कर दिया, मैंने ऊँट ले जाके यहाँ रख दिया, हाथी पिन हो गया, पिन हो गया। अब राजा ये हाथी को हटा नहीं सकता, हाथी को हटाएगा तो राजा, ये राजा को चेक लगेगी। तो अब हाथी को मारने से बचाने के लिए क्या करेगा वो? राजा को लेकर यहाँ आएगा। इस पोजीशन में ब्लैक हार रहा था, अब उसने राजा को लिया। अब यदि व्हाइट उसको मारे और वो इसको मार दे तो पोजीशन क्या हो गई? ड्रॉ की हो जाएगी, क्योंकि राजा इस पैदल को रोक लेगा। परंतु आ, क्या कर सकता है व्हाइट? व्हाइट piling up कर सकता है। व्हाइट इस हाथी पे एक और मारने के लिए जोर ला सकता है। वो किसका लाएगा? वो अपनी पैदल का जोर ला सकता है।
अब पैदल, अब वो नेक्स्ट मूव में हाथी को मार लेगा, उस पैदल पे इस ऊँट का प्रोटेक्शन भी आ जाएगा, फिर राजा मार नहीं पाएगा और अंततः अपने राजा को लाकर ये इस पैदल से वजीर बनाकर ब्लैक की मैट कर सकता है। इस पोजीशन में अब ब्लैक वाइट विन है। तो हम piling up के द्वारा किसी एक मोहरे को पिन करके और फिर अन्य कोई दूसरा मोहरा लाकर उसको हम पीट सकते हैं। ठीक, चलिए अब हम इस प्रकार से, चलिए अब हम एक और उदाहरण लेते हैं piling up का ही। ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये वाला घोड़ा पिन है ऊंट से, देखिए पीछे वजीर है ना, घोड़ा हटाएगा वजीर पिट जाएगा, तो पिन राजा ही नहीं होता, पिन वजीर भी होता है। आपका कीमती पीस कोई भी पिन कर लें, कीमती पीस पीछे हो तो आगे कोई पीस है उसको पिन कर लें। अब इस घोड़े पे खाली जोर तो वजीर का ही है और कोई जोर नहीं है, और पीछे आपने ऊंट से पिन कर दिया। अब ये घोड़ा उठ नहीं सकता, लेकिन ये घोड़े पिट भी नहीं सकता, पिट भी नहीं रहा अभी, ये इसको पीटेगा तो वजीर से पीट देगा। तो अब इसको piling up करना चाहिए, इस, इस घोड़े को मारने के लिए और जोर लाने चाहिए। कैसे ला सकते हैं? इस घोड़े को यहाँ लेके आ सकते हैं ऐसे। अब ये हो गया, अब इस घोड़े को पीटेगा वो अगले चाल में, इस घोड़े से पीटे या इससे पीटे, तो वजीर से नहीं पीट सकते आप। और इस घोड़े पे आप जोर कौन सा ला सकते हो? खाली राजा का ला सकते हो, राजा का जोर लाने का मतलब ही नहीं है, पिट जाएगा फिर भी, राजा थोड़ी पीट लोगे आप। हाथी का जोर नहीं ला सकते, ऊँट का नहीं, इस ऊँट का नहीं, इस घोड़े का नहीं, ये हो गया piling up. अभी अगली बार में पिटेगा ही पिटेगा। ठीक, और वाइट कोई भी चाल चले, मान लीजिए ऊँट लेके यहाँ आया तो भी पिट गया, और चेक भी लग गई, और चेक बचेंगे तो कुछ और जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम एक नई स्ट्रेटेजी देखते हैं, नई tactics देखते हैं। स्क्वायर। स्क्वायर क्या है? ये पिन और piling up का ही थोड़ा सा एक अलग रूप है। इसमें हम राजा को चेक देते हैं, तो चेक से हटता है तो पीछे वाले मोहरे को मारते हैं। इसमें कीमती मोहरा आगे होता है और कम कीमती मोहरा पीछे होता है। तो कीमती मोहरे को आपने दिखाया अपना मोहरा कोई मारने के लिए, उसने हटाया उसे और उसके पीछे वाले मोहरे को मार लिया, तो ये कहलाती है स्क्वायर। आइए हम कुछ उदाहरण लेते हैं स्क्वायर के, तो हमें समझ में आएगा। यहाँ देखिए, इस पोजीशन में वजीर है, उसके पास दो मोहरे हैं, ब्लैक से अच्छी पोजीशन वाइट की लग रही है, लेकिन क्योंकि नाइन पॉइंट है इसके, इसके फाइव और थ्री एट पॉइंट है, पॉइंट के साथ देखें तो भी वाइट ज़्यादा प्लस पोजीशन में है। लेकिन अभी एक चाल है ब्लैक के पास में, वो है स्क्वायर। स्क्वायर करता है वो ऊंट से। देखो राजा और वजीर एक सीध में हैं, वो चेक दे दे ऊंट का, तो क्या होगा? अब राजा को हटाना पड़ेगा ना, राजा पे चेक लगा, राजा को हटाया, और वजीर मार लिया। अब इस पोजीशन में ब्लैक विन है। चलिए और उदाहरण लेते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ आपको दिख रहा है कुछ सीध में, क्वीन और रुक एक सीध में है, डायगोनल में है, और डायगोनल में है तो ऊँट से आपने इस तरह से क्वीन को ऊँट दिखाया। अब क्वीन को हटना पड़ेगा ना, और क्वीन हटेगा तो वो जो hanging में रखा हुआ पीस है, hanging आउट में, नाजोरा, अनप्रोटेक्टेड, वो पीस आपका पिट जाएगा। इसीलिए कहते थे ना कि अपने मोहरे को कहीं भी hanging में नहीं छोड़ना चाहिए, छोड़ते हैं तो कभी भी इस तरह की गलतियां हो जाती हैं। वजीर को हटाएगा वो और पीछे से आपका हाथी पिट जाएगा। सीधे सीधे पांच पॉइंट गए, ब्लैक लूजिंग पोजीशन पे आ गया। यहाँ देखिए, ये भी एक पोजीशन है स्क्वायर की, हाथी बहुत करता है, हाथी से राजा को चेक देंगे तो पीछे घोड़ा मर जाएगा। इस प्रकार से हाथी राजा हटाया और घोड़ा मर गया। ये स्क्वायर आप प्रैक्टिस कीजिए स्क्वायर की खूब सारी, और पिन, पाइल्स अप, स्क्वायर, ये स्टेटिस और ये कुछ है। अपने किंग को बचाना, protect your king, सबसे महत्वपूर्ण है chess में। chess में राजा पिट गया तो खेल खत्म। अब वह कितने मोहरे हों, बीस मोहरे हों, मतलब बीस तो होते नहीं इसमें, सोलह मोहरे होते। अगर पाँच सात आठ मतलब बीस पॉइंट के मोहरे हों, तो आपके पास वजीर भी है, हाथी भी है, घोड़े भी है, ऊँट भी है, और आपका राजा मर गया तो किस काम के हुए, सेना किस काम की, राजा मरा, खेल खत्म। तो आपके राजा को बचाना क्या करते हैं, कैसलिंग द्वारा बचाते हैं। आपने घोड़ा और ऊँट निकाल लिया और आप कैसलिंग कर लीजिए, राजा को बचा लीजिए। तो प्रोटेक्ट करना राजा को, किलेबंदी में डाल देना सबसे महत्वपूर्ण में। यदि हम किलेबंदी में नहीं डालेंगे राजा को तो कितने बुरे बुरे हालत हो सकती है हमारी। हम अभी कुछ उदाहरण लेके देखते हैं। ठीक है, या कैसलिंग कर ली, ऐसे कैसलिंग करके राजा को प्रोटेक्ट कर देना चाहिए। तीन पैदलें सामने हैं, ये बहुत अच्छी प्रोटेक्शन में, घोड़ा यहाँ पर है, ये आपकी किलेबंदी कहलाती है, हाथी यहाँ पर है। ये इस तरह से राजा बड़ा अच्छी प्रोटेक्शन में आ जाता है। इसको भेजना दूसरे अपोनेंट के लिए बहुत मुश्किल है। हाथी को यहाँ ला के आप सेंटर पे भी ला सकते हैं, और यहाँ है, यहाँ पर भी अच्छा पोजीशन में इस इस पौधे को प्रोटेक्ट कर रहा है। तो ये एक अच्छी किलेबंदी कहलाती है। इधर की तरफ या फिर लॉन्ग साइड में, इस तरफ भी आप लॉन्ग कैसल भी कर लें तो भी अच्छी पोजीशन होती है।
ठीक है, ब्लैक ने भी इसको निकाला, इस पे इस पे मारने के लिए आया, आप इसको बचाएंगे, फिर वो भी कैसलिंग कर लेगा और कैसलिंग करके अपने राजा को किले में डाल देगा। यदि वो कैसलिंग ना करता तो फिर बुरी पोजीशन में ब्लैक आ सकता था। तो राजा को बचाना सबसे पहला काम है, सबसे पहला काम। अब यदि किलेबंदी नहीं करते तो क्या क्या होने वाला है आपके साथ में? मान लीजिए राजा ने किलेबंदी नहीं की और इसने ऊंट को यहाँ लेकर आ गया, ऊंट को यहाँ लेकर आ गया तो क्या हुआ, राजा कैसलिंग नहीं कर सकता क्योंकि इधर जाएगा तो यहाँ पर इस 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 वाले स्क्वायर पे क्या है, इस ऊंट की मार लग रही है। ठीक है, तो वाइट को क्या करना है, अब एक और काम कर सकता है वाइट, राइट चेक दे दे तो क्या होगा, राजा कहाँ चलेगा, क्वीन ही बीच में लाना पड़ेगा उसे। ठीक है, और कोई और कोई मोहरा आता नहीं बीच में, ये ऊँट आता बीच में तो ऊँट तो आके तो पिट जाएगा, क्वीन बीच यहाँ आ गया ऊँट तो पिट जाएगा, है ना। तो अब क्या है, क्वीन बीच में डालें, क्वीन डालेगा बीच में तो क्वीन पिट जाएगी। चलिए देखिए इसमें जो राजा से हाथी से चेक नहीं देता वो, दो मोहरे है ना, राजा पीछे है, पिन है क्वीन, और पिट जाएगी इस प्रकार से, चेक लगेगा, राजा को चेक से बचना पड़ेगा, मार सकता नहीं है, मारेगा तो ऊंट से वो मार देगा। अभी कैसलिंग भी नहीं कर सकता क्योंकि चेक लग रहा है इस वक्त, तो चेक लग रहा होता है और या फिर चेक बीच में कहीं लग रहा होता है तो कैसलिंग नहीं कर सकता। इधर गया इधर गया तो दोनों हाथी उसके आइसोलेटेड हो गए। हाँ, यहाँ अपने हाथी से चेक देना है, मैं ये बताने वाला था, हाथी चेक नहीं देता और वो वजीर के चेक देते तो क्या होगा, खेल ही खत्म हो जाएगा। देखिए कैसे, इस वजीर से यहाँ चेक दे दे या यहाँ आके चेक दे दे, ऊँट तो बीच में आ नहीं सकता ना, ऊँट आएगा तो पिट जाएगा, तो वही आएगा बीच में, कौन, वजीर, ब्लैक वजीर। अब वो अपने वजीर से वजीर को मार दे तो क्या होगा, चेकमेट। अब किंग को तो कहीं भी नहीं है ना जगह, तो अपने किंग को हमेशा सेंटर में नहीं छोड़ना चाहिए, कैसलिंग करके बचा देना चाहिए। अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर एक और पोजीशन देखते हैं, लॉन्ग कैसल करना कितना अच्छा है। यहाँ इस पोजीशन में वाइट आपको बहुत बुरी स्थिति में दिख रहा है, वाइट का ये हाथी पिट रहा है, ठीक है, हाथी को बचाने के लिए उसको हटाना पड़ेगा इधर उधर। आप किंग भी आपका अच्छी पोजीशन में नहीं है, देखो हाथी की सीध में है बिल्कुल, आप इस ऊंट को हटा नहीं सकते, ऊंट आपका पिन पड़ा है, वो इस ऊँट को लेकर यहाँ आ जाए तो भी आप ऊँट से ऊँट को नहीं मार पाओगे, ठीक है। ये हाथी आपका वैसे पिट रहा है। यदि लॉन्ग कैसल कर ली, अब सारे के सारे संकटों से मुक्त हो गया, दोनों हाथी जुड़ गए, हाथी को नहीं मार सकता। आपका ये ऊँट भी मुक्त हो गया, पिन नहीं रहा, और राजा आपका एक तरफ चला गया। ये हो गई आपका लॉन्ग कैसल करते ही आप पूरी तरह से सुरक्षित हो गए और गेम में आ गए आप। तो कैसलिंग करना कितना इंपॉर्टेंट होता है। तो chess lovers please do practice, और हमारे आने वाले वीडियोस आप ज़रूर देखिए। अभी हमने इनिशियली कुछ पार्ट देखे हैं, अब आगे हम ओपनिंग्स और the road to chess mastery क्या है, हम chess के ग्रैंड मास्टर और मास्टर कैसे बने, उसकी एडवांस वर्जन हम सीखने वाले हैं। और एडवांस वर्जन को सीखने के लिए तैयार रहिए। कुछ अच्छी अच्छी ओपनिंग्स हम सीखने वाले हैं और कुछ बहुत ही अच्छे अच्छे पुराने गेम्स के वीडियोस भी मैं लेके आऊँगा, जो सौ साल पहले, दो साल पहले खेले गए थे, जिसे हम बोल सकते हैं कि वो हमारे इस chess के गोल्डन ट्रेजरी ऑफ chess ऐसा करके हम उनको बोल बोलेंगे। तो वो वास्तव में हमारा धन है शतरंज का, वो भी आपके सामने मैं रखने वाला हूँ। और कुछ एंड गेम्स की स्टडीज़ भी हम करने वाले हैं। अंत में अच्छा खेलते खेलते अंत में यदि हम कुछ एंड गेम स्टडीज़ नहीं जानते तो अपना गेम लूज़ कर देते हैं। कैसे हमारे पास एक हाथी हो तो मात कर सकते हैं, कैसे हमारे पास दो ऊँट हो तो मात कर सकते हैं, कैसे हमारे पास में तीन पैदल हों और अगले के पास भी तीन पैदल हो तो हम अपनी एक पैदल को निकाल के ले जा सकते हैं। वन पैदल है और हाथी राजा है तो आप कैसे उसकी मैट कर सकते हैं और वो कैसे बचा सकता है अपने आप को। आपके पास एक पैदल है और राजा है और उसके पास वजीर है और राजा है तो भी आप ड्रॉ करवा सकते हैं खेल किस तरह की पोजीशन होने पर। ये सब हम सीखने वाले हैं आगे आने वाले गेम्स के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।